डॉनल्ड ट्रम्प पर हुए हमले के इतने सारे फोटो और वीडियो मेरी सोशल मीडिया फीड में आये हैं कि दिमाग में बस गए हैं जब ऐसी कोई बड़ी घटना होती है तो सोशल मीडिया भी सुपर अक्टिव टर्बो मोड में चला जाता है और जब हमले का निशाना अमेरिका जैसे देश का पूर्व और शायद होने वाला राष्टपती हो तो बड़ी हर्चल तो मचनी ही थी लेकिन सोशल मीडिया इसके असर को कई और गुना बढ़ा देता है जैसे कि इसी मामले में देखिए ये न्यूज और इसकी तस्वीरे कुछ ही सेकेंड में दुनिया भर में फैल गई इस तरह की कॉंस्पेरिसी थेयरी सामने आने लगी सोशल मीडिया के आम यूजर से लेकर बड़े-बड़े मशूर लोग भी अपनी राय रखने लगे ट्रम्प की रैली में गोली बारी के कुछ मिनिट बाद घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर हो गया अमेरिकी सीक्रेट सर्विस, एफबी आई और ट्रम्प कैम्पेन के किसी भी ओफिशल बयान के आने से काफी पहले नतीजा ये हुआ कि बिना किसी ठोस जानकारी के सामने आये, इंटरनेट तरह तरह के साज़िशों की कहानी से भर गया इन में से दो कहानिया खासी लोग प्रिया हुई एक दावा ये कि हमला खुद ट्रम्प और उनके कैम्पेन नहीं करवाया है ताकि वोटरों की सहानुभूती और वोट ले सके और दूसरा ये कि वाइट हाउस के आदेश पर ट्रम्प को गोली मारी गई और सीक्रिट सर्विस जान बूच कर इतनी स्लो थी जाहिर है कि इन दोनों का कोई सुबूत नहीं मिला लेकिन फिर भी कुछ समय के लिए सोशल मीडिया ने पूरे समाज को बाट दिया एक्स इंस्टाग्राम जैसी कमपनियों पर भावनाय उडेली जा रही थी जबकि फैक्स किसी के पास नहीं थे और आज के समय में हम AI को कैसे भूल सकते हैं उसका भी इस्तेमाल हुआ कुल में लाकर सच और जूट का पता लगाना और कठिन हो गया जैसे AI से बदली गई इस फोटो में सुरक्षा कर्मियों को मुस्कुराते हुए दिखा दिया गया बहस पहले ही गर्म हो चली थी कि तभी इलोन मस्क जैसे दुन्या भर में फॉलो किये जाने वाली शक्सियतों ने अपने अकाउंट पर पोस्ट करना शुरू कर दिया X के मालिक मस्क ने ट्वीट किया कि वो ट्रम्प का पूरी तरह से समर्थन करते हैं ये ट्वीट X पर खूब फैली एक एक कर साज़िश भरी कहानियों के समर्थक जुटते गए कई नेताओं में भी ऐसे निराधार दावे फैलाने की जल्दी दिखी Republican नेता Marjorie Taylor Greene और Democrat नेता Antonio Parkinson को ही लीजिए सच ये है कि दोनों ही तरफ के ज़्यादातर निताओं ने ट्रम्प पर हमले की कड़ी निंदा की थी लेकिन सोशल मीडिया के अल्गोरिदम ऐसे हैं कि हमारी फीड में ज्यादा चटकारों वाले हमें आपस में बांटने वाले कॉंटेंट कहीं ज्यादा दिखते हैं सीदे सीदे कहें तो सोशल मीडिया अल्गोरिदम का मकसद सिर्फ हमें ज्याद से ज्यादा समय तक सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म पर रखने का है उसके लिए चाहे उन्हें जो दिखाना पड़े खासकर राजनीती के मामले में इसका गंभीर असर होता है यूजर का ध्यान खीचने और उन्हें ऐसी साइटों पर बनाए रखने में इमोशनल बातें किसी भी फैक्ट से ज्यादा कारगर दिखाई देती हैं मस्की ऐसी एक एमोशनल फोटो पोस्ट पूर्व अमेरिकी राश्ट्रपती बराक अबामा के इस फैक्ट्वल ट्वीट के मुकाबले कहीं ज्यादा रियाक्शन और कॉमेंट्स पाती है यही कारण है कि सोशल मीडिया के अल्गोरिदम ऐसी राय बांटने वाले कॉंटेंट खासकर पुलिटिकल बातें भर भर के हमारी फीड में डालते हैं कई प्लाटफॉर्म्स इस समस्या के उपाय खोज रहे हैं जैसे फरवरी में इंस्टाग्राम ने कहा था कि अब वो किसी अकाउंट से पोस्ट किये गए पुलिटिकल कॉंटेंट को केवल उसके फॉलोर्स की फीड में ही भेजेगा नए लोगों को रेकमेंट नहीं करेगा दूसरी और एक्स, मेटा और यूट्यूब जैसी सोशल मीडिया कमपनियों ने ऐसे टूल्स या तो कमजोर या फिर पूरी तरह से हटा दिये हैं जो पॉलिटिक्स से जुड़ी गलत जानकारियों से लड़ सके यही कारण है कि आपको वहां हर तरह की जूटी सूचनाए, साजिशें और लोगों में गुस्सा जगाने वाली यानि रेज बेट खूब दिखती है हम जो कुछ भी ऑनलाइन देखते हैं उसे सच मान लेने के बजाए सावधान रहना चाहिए ध्यान दीजिए कि किसी भी मीडिया नहीं केवल अपने भरोसे के मीडिया चानल्स को ही फॉलो करें किसी भी बात के सोर्स पर सवाल करें अगर पोस्ट में ये साफ नहीं है तो उसे सच न माने ये भी देखें कि क्या किसी बात की पुष्टी और किसी सोर्स से हो सकती है अगर न्यूज सच है तो बाकी जगहों पर भी मिलनी चाहिए देखिए कि किसी भी दावे को साबित करने के लिए कौन से सुबूत दिये गए है आजकल फैक्ट चेक के बेना कुछ भी मानने लायक नहीं है आखों के साथ साथ दिमाग भी खुला रखिए फिर मिलेंगे